नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। Gujarat में चुनावी प्रक्रिया पूरी होती है, कम से कम मतदाता ने तय कर लिया, वोट डाल दिया और अब जब खुलेगा बक्सा तब पता चलेगा आठ तारीख को कि Gujarat में कौन जीता। हालाँकि हम जानते हैं कि लोकतंत्र में जो जीता वही सिकंदर, लेकिन यह Gujarat चुनाव आखिर क्यों खास है और इनमें जो मुद्दे हैं वे मुद्दे क्या बता रहे हैं Gujarat के विकास मॉडल के बारे में, भारतीय जनता पार्टी के बारे में, कांग्रेस के बारे में और तेजी से टक्कर दे रही आम आदमी पार्टी के बारे में, इन तमाम सवालों पर हम आपके साथ आज इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। इन चुनाव में जब हम पहुँचे ग्राउंड रिपोर्ट करने तो हर बार की तरह इस बार भी दिखाई दिया कि चेहरा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, जैसा कि 2017 में भी था। लेकिन इस बार उनके साथ-साथ एक और चेहरा चल रहा था, वह था अमित शाह जी का, जो गृह मंत्री हैं। लेकिन इसके अलावा एक भी गुजराती चेहरा जिस पर भारतीय जनता पार्टी वोट मांग रही हो नहीं दिखाई दिया। बड़े-बड़े पोस्टर, होर्डिंग, सारी चीजें सिर्फ मोदी जी के केंद्र में थी। मानो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Gujarat विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं या लड़वा रहे हैं। और दूसरी दिलचस्प बात जिस पर सबका ध्यान देना बहुत जरूरी है, इस पूरे चुनाव में कमान भारतीय जनता पार्टी के पास है। चौरानवे से लेकर अभी तक वहाँ पर सत्ता, Gujarat में सत्ता भारतीय जनता पार्टी के पास है। और देखिए, इन चुनाव में Gujarat को लेकर Gujarat का तथाकथित विकास मॉडल कहीं से भी चर्चा में नहीं, एक भी पोस्टर में बड़े पैमाने पर गुजराती या गुजराती अस्मिता से जुड़े हुए सवाल तो थे, लेकिन Gujarat की धरती के सवाल वहाँ पर आज तक भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया, क्या करने जा रही है, वो पूरी तरह से नदारद थे। और हैरानी की बात तो ये है कि इस पूरी प्रक्रिया में जब चुनाव प्रक्रिया शुरू हुई और मतदान के बीच जो सबसे बड़ी दुर्घटना Gujarat की धरती में हुई, मोरबी पुल हादसा, जिसमें बड़ी संख्या में गुजराती लोग मारे गए, भ्रष्टाचार बड़े पैमाने पर उजागर हुआ, वह मुद्दा नहीं था। अब आप सुनिए, जब हम अहमदाबाद में मतदाताओं से बात कर रहे हैं, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में बात कर रहे हैं जहाँ से मुख्यमंत्री चुनाव लड़ रहे हैं, एक भी सवाल, एक भी एजेंडा उनका Gujarat से रिलेटेड नहीं है। वे सीधे सीधे बात करते हैं 370 की, वे बात करते हैं यूक्रेन युद्ध की, वे बात करते हैं कि किस तरह से यूक्रेन युद्ध की वजह से महंगाई बढ़ गई है। और एक मतदाता तो आप सुनिए, वे साफ-साफ कहते हैं कि किस तरह से यूक्रेन युद्ध में भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो भूल जाते हैं कि ये प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने किस तरह से इस युद्ध को रुकवाया और एक विश्व गुरु की छवि को स्थापित किया। यानी सारे मुद्दे जिस तरह से ऊपर से लेकर नीचे तक पहुंचाए गए, उसमें Gujarat, Gujarat का विकास, Gujarat में बड़े पैमाने पर बेरोजगारी, Gujarat में कुपोषण, Gujarat में शिक्षा का जो स्तर है निम्न स्तर, वह कहीं से भी चर्चा तक में नहीं पहुंचता है। एक और बहुत चिंता का विषय जो इन चुनावों से उभर कर सामने आता है, वह चिंता इस बात की कि भारतीय लोकतंत्र में क्या चुनाव सिर्फ नफरत और हिंसा के एजेंडे पे लड़े जाएंगे। Gujarat चुनाव ने यह बहुत साफ किया कि भारतीय जनता पार्टी के पास इस लोकतंत्र में वोट पाने के लिए, वोट मांगने के लिए सिर्फ एक ठोस एजेंडा है जिस पर उसे सौ फीसदी भरोसा है। यह महज इत्तेफाक नहीं है कि इन चुनावों में एक बर्बर अपराध की जो घटना होती है, वह अपराध की घटना चुनावी मुद्दा बनाई जाती है। आफताब, आफताब और आफताब, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री हों या फिर ग्राउंड लेवल पर कार्यकर्ता, एक ही वेवलेंथ पर बात करते हैं और लगातार जो भारत का कॉरपोरेट मीडिया है आफताब को चुनावी एजेंडे में तब्दील करता है, वह बताता है कि 2022 में भी कहीं से कोई परिवर्तन नहीं आया है। नफरत और हिंसा, और जब मैं नफरत और हिंसा की बात कर रही हूं, बहुत साफ है कि मुसलमानों को एक दानव के तौर पर पेश करके हिंदू वोटों को अपनी तरफ खींचने की जो साजिश है वह पूरे जोर शोर से आजमाई गई 2022 के इन चुनाव में। और दूसरी बात इसी से जो जुड़ी हुई है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जितनी चुनावी सभाएं करते हैं, उन सब सभाओं में बुलडोजर रहता है। यानी एक संदेश बड़े पैमाने पर हिंदू मतदाताओं को देने की कोशिश की गई कि अगर भारतीय जनता पार्टी आती है तो किस तरह से वह बुलडोजर चलाएगी मुस्लिम समाज के खिलाफ। और इस पर भी उनको भरोसा नहीं होता कि वह वोट पा जाएँगे। तब इस्तेमाल होता है पाकिस्तान, पाकिस्तान और पाकिस्तान। आप देखिए, ये जो तमाम वीडियोस और फोटोज हैं, यह भारतीय जनता पार्टी के वे लोग हैं जो चुनकर विधानसभा पहुंचते हैं और वे एक छोटी बड़ी सभा में खुलेआम कहते हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी इन चुनाव में नहीं आई तो पाकिस्तान में जश्न मनेगा। तकरीबन यही भाषा 2017 में भी इस्तेमाल की गई थी और इस बार भी उसे उसी तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। इन तमाम मुद्दों पर चर्चा बहुत कम हुई। मीडिया के तमाम जो नुमाइंदे वहां पहुंचे थे, कॉरपोरेट घराने से जुड़े हुए मीडिया के लोग जो पहुंचे थे, स्टार एंकर्स पहुंचे थे, वे एक तरफ आफ्ताब कर रहे थे, दूसरी तरफ बुलडोजर पर खड़े होकर P2C कर रहे थे। यानी पॉलिटिकल नेता जो नफरत फैला रहे थे उसे आगे बढ़ाने का काम लगातार कॉरपोरेट मीडिया कर रहा था। और हमने अपनी ग्राउंड रिपोर्ट में देखा कि किस तरह से ये तमाम छोटे-छोटे वीडियो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जरिए गांव देहात फैलाए जा रहे थे। अहमदाबाद से लेकर सूरत हो, व्यारा हो, वडगांव हो, हर जगह तकरीबन एक ही भाषा में चुनाव प्रचार चल रहा था भारतीय जनता पार्टी का, जिसमें तमाम तरह के वीडियो प्रसारित किए जा रहे थे। आपसे एक वाकया शेयर करती हूं मैं, बहुत दिलचस्प है ये। इसमें एक भक्तगण ने वीडियो दिखाया और उसने बताया कि मोदी जी हथौड़ा लेकर आए हैं विदेश से। समझ ही नहीं आया कि ये हथौड़ा क्या है। तब समझ आया कि जी ट्वेंटी का जो नेतृत्व मिला है भारत को, उसका वह जिक्र कर रहे हैं। और उसके बाद वो वीडियो दिखाते हैं कि किस तरह से मोदी जी आगे जा रहे हैं और पीछे-पीछे अमरीकी राष्ट्रपति आ रहे हैं और अमरीकी राष्ट्रपति आकर रोकते हैं उनको। अब ये सारा फुटेज हम सब जानते हैं कि असली नहीं है, लेकिन भारत की विश्व गुरु की छवि बनाने के लिए, वोट हासिल करने के लिए इस तरह के अनगिनत फेक खबरों का पूरा का पूरा बाजार Gujarat में गर्म था, पहुंचा हुआ था जमीन तक।
पूरे वर्ल्ड में आप देखो मोदी मोदी जी का जो अभी जी ट्वेंटी में भी अपना यहाँ लाके हथौड़ी लाए, बराबर है। पूरे देश में देखो, अभी आप सिक्स लेन रोड देखो, राजकोट, पालनपुर।
ये चुनाव एक चीज को और स्थापित करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के पास जो आकलन की मशीनरी है वह सबसे मजबूत है। और शायद हम सब जानते हैं और याद रखना चाहिए कि उन्हें भरोसा नहीं है, भरोसा नहीं था कि Gujarat में चुनाव उनके लिए आसान रहेगा। और शायद यही वजह है कि हिमाचल और Gujarat में अलग-अलग मतदान करवाया गया। और आप देखिए कि जब सारी चीजें, सारे कार्ड, सारा प्रचार तंत्र उनके पक्ष में था, तब भी देश के गृह मंत्री को याद करना पड़ा 2002, और उनका 2002 याद करना अपने आप में यह बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के पास इस समय मतदाताओं को रिझाने के लिए और कोई कार्ड नहीं है। 2002 में जो बड़े पैमाने पर मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, उसके बाद जिस तरह से नफरत फैलाई गई, उसे देश के गृह मंत्री याद करते हैं 2022 के चुनाव में, यानी 20 साल बाद भी वही कार्ड खेलने पर उतरती है भारतीय जनता पार्टी। और इस बारे में जब हमने बात की भाजपा के वरिष्ठ नेता रह चुके Gujarat के पूर्व मुख्यमंत्री शंकर सिंह वाघेला से, तो उन्होंने खुलकर कहा कि 2002 किस तरह से तत्कालीन मुख्यमंत्री यानी Modi जी के पूरे कार्यप्रणाली ने इसे अंजाम दिया था। आप कहना चाहते हैं कि 2002 से पहले जब चुनाव होना था, उससे पहले Modi जी के पक्ष में कोई बात नहीं थी?
कॉन्फ्रेंस में उसके पहले की Not Modi ji, BJP के पक्ष में कोई बात नहीं थी, कोई सवाल पैदा नहीं होता, कोई बात थी ही नहीं। जो पार्टी आपस में टूट फूट कर जाएगी तो वो तो वो तो नेगेटिव जाएगा, लोग लोग नफरत करेंगे कि आपको मेजोरिटी दिया, आप एडमिनिस्ट्रेशन जानते नहीं है वहीवट करना, आप मुख्यमंत्री बदलते रहते, अभी भी बदले। ये, ये उस समय सीएम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इन्होंने कहा कि आप 90 दिन में या 100 दिन में देखिए चमत्कार होता है। पत्रकारों ने पूछा कि आपकी मेजोरिटी कैसे आएगी, तब ऑन रिकॉर्ड जवाब था कि आप थोड़े दिन में देखिए Gujarat में क्या होता है। ये हुआ वो गोधरा का जो डब्बा जलाया गया वो हुआ। देखिए उस समय कार सेवकों का अयोध्या जाने का समय था, आने का समय नहीं था। अच्छा, जाने या आने का समय है वो आने या जाने वाले परिवार के लोग होते हैं, इनको मालूम होता है कि भी कार सेवक आ रहे हैं, इस कंपार्टमेंट में आ रहा है। गोधरा के या कोई भी मुसलमानों को कैसे पता कि इस कंपार्टमेंट में कार सेवक बैठे, कोई तो मेरे को बताया है। इसलिए गोधरा का कंपार्टमेंट जो जलाया गया वो अंदर से जलाया गया है, बाहर से नहीं जलाया गया। वो जो कंपार्टमेंट था और गोधरा का स्टेशन जिसने देखा हो, मैं तो पूरा गोधरा में तो एमपी रहा, गोधरा में गोधरा का इलाका मैंने देखा है, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता पच्चीस बीस पच्चीस फुट चढ़कर फिर बाहर आप पेट्रोल डालो और बाहर से जले अंदर, ये सब पूरा षड्यंत्र रहा।
ये Gujarat जो है ना बेसिकली राइट आइडियोलॉजिकल स्टेट है, जितने धर्म के लोग हैं सबका हेडक्वार्टर Gujarat में है। इस हिसाब से इन्होंने सोचा कि अगर पोलराइज करेंगे, हिंदू को हिंदू बना देंगे, माइनॉरिटी मुसलमान है इनको मार काट कर जो भी करना है वो करके अगर हमारी मेजोरिटी आती है, सत्ता आती है, तो अपना उल्लू सीधा करने के लिए कुछ भी करो।
यहां हम अपने दर्शकों को याद करा दें कि जब हम Gujarat के विकास मॉडल की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं कि पूरा Gujarat प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के साथ खड़ा हुआ है, इस तरह की पोस्चरिंग की जाती है मीडिया में, तब इस तथ्य को छुपा दिया जाता है कि 2002, जी हां, Gujarat की राजनीति में ही नहीं भारत की राजनीति में 2002 का जो कत्लेआम है वह एक निर्णायक मोड़ है। तब से लेकर अभी तक यह चौथा चुनाव है, चौथा विधानसभा चुनाव। अब आप आंकड़े देखिए, 2007 का चुनाव, 2012 का और 2017 का। इसमें इन तमाम चुनावों में तमाम सांप्रदायिक कार्ड खेलने के बावजूद, Modi जी का चेहरा होने के बावजूद, Gujarat की 50% या यूं कहिए कि उससे थोड़ी ज्यादा आबादी ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोट दिया, क्योंकि हर बार भाजपा ने सरकार बनाई, उसमें 50% से कम प्रतिशत पर सरकार बनाई। इशारा बहुत साफ है कि तब से लेकर अभी तक Gujarat की धरती में एक बड़ी संख्या उन लोगों की है जो भारतीय जनता पार्टी की इस नफरत की राजनीति के पक्ष में खड़ी होती नहीं दिखाई देती है। वह साइलेंट है, वह खामोश है, लेकिन तमाम दबावों के बावजूद वह मतदान करती है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि जो लोग अभी तक कांग्रेस को वोट देते रहे, वे आखिर क्यों वोट दे रहे थे, यह खुद शायद Gujarat की कांग्रेस को समझ नहीं आया। यही वजह है कि इस बार आप इन चुनावों में जब कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस का कोई बड़ा चेहरा Gujarat में बड़ा दांव खेलता दिखाई नहीं देता। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी जो भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, बीच में रुककर एक दिन जाते हैं और सभा करते हैं, लेकिन उनके अलावा कोई और बड़ा चेहरा बड़े पैमाने पर प्रचार में उतरा नहीं दिखाई देता। और इसे लेकर कांग्रेस या कांग्रेस का नेतृत्व जो कारण बताती है, वह कारण जमीन से भी उठता दिखाई देता है। जब हम आदिवासी क्षेत्र व्यारा में पहुंचे, जो डांग और पूरा इलाका है, आदिवासी बहुल इलाका है, आदिवासी रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, तब वहां लोगों ने कहा कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी के आने के बाद यहाँ चुनाव दो लोगों के बीच हो जाता है, मोदी वर्सेस राहुल गांधी। और इसमें भारतीय जो पूरी की पूरी मानसिकता है, गुजराती मानसिकता है, उसमें Gujarat का गौरव बनाम बाहर का शख्स, इसके बीच चुनाव केंद्रित हो जाता है और कांग्रेस को फायदा नहीं मिल पाता। यह कांग्रेस का कहना है, कांग्रेस के नेताओं का कहना है, लेकिन कोई बड़ा नेता कैमरे पर इसे नहीं कहता। लेकिन इस बार इसे अमल पर इसी तरह से लाया दिखाई देता है कि जमीन पर इसी तरह से काम हुआ। और दूसरी अहम बात, कांग्रेस के बड़े नेता अहमद पटेल के बिना यह चुनाव लड़ा गया। पहला चुनाव है कांग्रेस का जिसमें अहमद पटेल, क्योंकि अहमद पटेल का निधन हो गया, अभी तक कांग्रेस अहमद पटेल पर बहुत बड़े पैमाने पर निर्भर करती थी रणनीति को लेकर और तमाम चीजों को लेकर, तो उनके बिना ये जो चुनाव हो रहा है, इसमें जो शुरुआती संकेत मिलते हैं कि कांग्रेस फाइट में है, उन इलाकों में फाइट में है जहां पर अभी तक उसके पास सौराष्ट्र का इलाका हो, सूरत का इलाका हो, आदिवासी इलाका हो, वहां पर बहुत बड़े पैमाने पर लोगों के जो मुद्दे हैं उन मुद्दों को मुखर मुहर मिल रही है कांग्रेस के नेतृत्व में। Gujarat के ये चुनाव इसलिए भी खास हैं क्योंकि इस बार लड़ाई संघर्ष सिर्फ भाजपा बनाम कांग्रेस का नहीं है। इस बार आम आदमी पार्टी तमाम सीटों पर बहुत अहम दावेदारी ठोकती हुई दिखाई दे रही है। कुछ सीटों पर वह जीत की तरफ भी अग्रसर हो सकती है, लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि जो प्रचार अभियान पूरा का पूरा आम आदमी पार्टी के सबसे बड़े चेहरे अरविंद केजरीवाल ने Gujarat की धरती में उतारा, उसे जमीन पर जगह मिली है। जब हम तमाम विधानसभाओं का दौरा कर रहे थे तब बड़े पैमाने पर भारतीय जनता पार्टी के मतदाताओं ने भी हमसे पूछा कि आप दिल्ली से आए हैं, क्या आपको लगता है कि अरविंद केजरीवाल के जो दावे हैं उन्होंने दिल्ली में वाकई ऐसा किया है? और सबके सब चाहते थे जानना कि क्या वाकई अगर अरविंद केजरीवाल यहाँ जीतते हैं तो बिजली फ्री मिलेगी, पानी फ्री फ्री मिलेगा, स्कूलों की स्थिति ठीक होगी, अस्पतालों की स्थिति ठीक होगी और क्या महंगाई कम होगी। यहाँ पर जो सफाई कर्मचारी समाज से जुड़ी हुई महिला हैं वह भी हमसे पूछती हैं, साफ-साफ कहती हैं कि महिलाओं को जो कैश देने का वादा किया है वह एक लुभावना वादा है। यानी इस बार अरविंद केजरीवाल, जो सबसे बड़े चेहरे के तौर पर Gujarat में चुनाव प्रचार कर रहे थे अपनी पार्टी की तरफ से, उन्होंने जो एजेंडे फेंके वह नीचे तक पहुँचे हैं। और हम सब जानते हैं इन चुनाव में हिंदुत्व का कार्ड किस तरह से अरविंद केजरीवाल ने चला, चाहे वो नोट पर लक्ष्मी गणेश को लाने की बात हो या फिर अयोध्या दर्शन की बात हो या फिर खुद को कहना कि वह श्रवण कुमार हैं और सारे मतदाताओं का ध्यान रखेंगे। यानी इस बार चुनाव में जिस तरह से त्रिकोणीय मुकाबला है वह परिणामों को दिलचस्प बनाएगा। इन चुनाव में कौन से बड़े चेहरे सामने उभरे, यह भी एक अहम सवाल रहा, क्योंकि 2017 में तीन नौजवान एक बड़े चेहरे के तौर पर, आंदोलन के तौर पर सामने आए थे, हार्दिक पटेल, अल्पेश ठाकोर और जिग्नेश मेवानी। हार्दिक पटेल और अल्पेश ठाकोर भारतीय जनता पार्टी की शरण में चले गए। जिग्नेश मेवानी बनासकांठा जिले के वडगांव विधानसभा से दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं। यहां पर आप देखिए कि जिस तरह से हार्दिक पटेल को, जो वीरगाम सीट से भाजपा के कैंडिडेट के तौर पे लड़ रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें अपना स्टार प्रचारक नहीं बनाया, वे कहीं नहीं गए। और खबरें बता रही हैं कि उनकी विधानसभा सीट में भी भारतीय जनता पार्टी का एक तबका है जो बहुत नाराज है हार्दिक पटेल को उतारने से। अल्पेश ठाकोर गांधीनगर दक्षिण से लड़ रहे हैं और थोड़ी बहुत अलग-अलग विधानसभाओं में वे गए और वहां पर उन्होंने भाषण दिए, लेकिन एक बड़ा चेहरा नहीं बने। सवाल बहुत साफ है कि जिस जातिगत आधार पर इस बार चुनाव लड़ा जा रहा है, उसमें पटेलों की लड़ाई, पटेलों के वोट की लड़ाई में दावेदारी भारतीय जनता पार्टी के साथ-साथ आम आदमी पार्टी भी कर रही है। और ऐसे में ये जो तमाम नेता हैं, जिसमें जिग्नेश मेवानी काफी मशक्कत करते हुए दिखाई देते हैं अपनी सीट को बनाए रखने में, वहीं जो बाकी युवा फेस थे Gujarat पॉलिटिक्स के, उनकी चमक कम हुई है। दोस्तों, Gujarat के चुनाव कई वजहों से, कई शॉट्स की वजह से याद किए जाएँगे। उसमें एक शॉट यह है, तीसरी बार किस तरह से एक एंबुलेंस घुसती है, मोदी जी उसे रास्ता देते हैं। इसे लेकर बहुत सोशल मीडिया पर किस्सा कहानी चली, वह अपने आप में दिलचस्प है, क्योंकि यह वीडियो भी सामने आया कि किस तरह से इसकी इस ड्रामे के साथ एंट्री के लिए इस एंबुलेंस को पहले रोका गया, चार मिनट ये खड़ी रही, उसके बाद इसकी लाइट कैमरा एक्शन के साथ एंट्री होती है और सारा मीडिया जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी चाहती है उस तरह से इसकी कवरेज करता है। साथ ही साथ सूरत में जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यह ऐलान करते हैं कि वह घर-घर जाएंगे और वोट मांगेंगे, उसे लेकर भी बहुत तीखी आलोचना सोशल मीडिया पर होती है। लोग पूछते हैं कि आखिर इतना कुछ क्यों नहीं किया कि घर-घर वोट जाने पर मजबूर होना पड़ा। और तीसरी अहम बात, इन चुनावों से जो मुद्दे गायब रहे, जिसके बारे में मीडिया में बिल्कुल खबर नहीं रही, लेकिन आप जमीन पर जैसे ही जाते हैं, थोड़ा बड़े शहरों से बाहर आते हैं, तब आपको भाजपा समर्थक वोटर भी यह बोलता मिलता है कि मोदी जी इंसान तो अच्छे हैं, लेकिन महंगाई नहीं रोक पाए, कहीं ना कहीं उनके सिस्टम में गड़बड़ी हो गई। और हमें नहीं भूलना चाहिए कि इन चुनावों में, इन चुनावों से पहले जिस तरह से आक्रोश था, खास तौर से कोरोना मिसमैनेजमेंट के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह को दखल देके मुख्यमंत्री को बदलना पड़ा था। यानी वह जो नाराजगी है, वह नाराजगी जमीन पर कायम है और आदिवासी बहुल इलाकों में बड़े पैमाने पर जन जंगल जमीन को लेकर संघर्ष तेज हुआ है। वहां पर मतदान बड़े पैमाने पर इन बुनियादी मुद्दों पर पड़ेगा। कम से कम वहां जाकर इस बात का एहसास होता है और शायद यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी ने कई परियोजनाओं पर विराम लगाया क्योंकि आक्रोश बढ़ रहा था। जहां पर इन आदिवासी इलाकों का पानी सौराष्ट्र और कच्छ में ले जाने की जो योजनाएं हैं उन्हें स्थगित करना पड़ा था भारतीय जनता पार्टी को। ये जो बुनियादी सवाल हैं, चाहे वो नौकरी के हों, चाहे वो बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार के हों, या फिर शिक्षा में जो तबाही है उसको लेकर हो, ये सब इन चुनावों में क्या गुल खिलाएंगे, नहीं गुल खिलाएंगे, वोट तक पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा इन मुद्दों पर, यह सब हम सबके सामने तब आएगा जब मतगणना का पूरा का पूरा प्रकरण समाप्त होगा। लेकिन निश्चित तौर पर ये चुनाव बेहद दिलचस्प रहे।